प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय गणित कार्य पत्रक नौ, कक्षा पाँच की हम यहाँ बात कर रहे हैं। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों, पहला प्रश्न है, यदि गाजर की कीमत दस रुपये प्रति किलो और मटर की तीस रुपये प्रति किलो है तो दो किलो पाँच सौ ग्राम गाजर और एक किलो पाँच सौ ग्राम मटर की कुल कीमत क्या होगी? तो देखिए बच्चों, मटर दस किलो, दस किलोग्राम, ठीक है, कितने का होगा? एक किलो, एक किलोमीटर दस की होगी और पाँच सौ ग्राम होगी हमारी पाँच की, ठीक है। तो पंद्रह रुपये की हमारे मटर हो जाएंगे और सॉरी, मट दो किलो पचास ग्राम गाजर, तो गाजर की कीमत है दस रुपये, तो दो किलो हो जाएंगे बीस के और आधा किलो पाँच सौ ग्राम हो जाएंगे पाँच के, और मटर एक किलो हो जाएंगे तीस के और पाँच सौ ग्राम हो जाएंगे पंद्रह के। तो कुल हमें कितने रुपए देने पड़ेंगे? ये हो जाएंगे पच्चीस और पैंतालीस, तो कुल सत्तर रुपये हमें देने होंगे, ठीक है। अगला है सौ रुपये के बराबर क्या है? दस रुपये के दस सिक्के, ठीक है, दस रुपये के दस सिक्के सौ रुपये के बराबर होंगे। रजनी एक पच्चीस डिग्री का कोण बनाती है, समीरा रजनी से दोगुनी माप का कोण बनाती है। समीरा के द्वारा बनाए गए कोण का माप है, देखिए बच्चों, रजनी बनाती है पैंतालीस डिग्री का कोण, ठीक है। समीरा रजनी से दोगुन दोगुनी माप का कोण बनाती है, दोगुनी पैंतालीस और पैंतालीस नब्बे डिग्री का कोण बनाती है। समीरा के द्वारा बनाए गए कोण का माप कितना होगा? नब्बे डिग्री। निम्नलिखित आकृतियों में से किस आकृति बिंदीदार रेखा दर्पण के रूप में कार्य करती है? तो देखिए बच्चों, ऑप्शन डी हमारा सही है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? तो देखिए बच्चों, पच्चीस में बीस जोड़ेंगे प्लस पचपन, ये बच्चों आपको बताना है कि ये और ये दोनों बराबर कौन से उसमें है, विकल्प में है। तो ऑप्शन फोर हमारा सही है। पचास प्लस अस्सी प्लस सौ, तो ये हो गए दो सौ तीस, और यहाँ भी दो सौ तीस आना चाहिए, तो अस्सी प्लस साठ प्लस नब्बे, तो ये हो गए दो सौ तीस, तो ऑप्शन डी हमारा सही है। अगला है, दी गई आकृति के अनुसार पी का सही माप चुनें। तो बच्चों पी का सही मान कैसे होगा? तो देखिए बच्चों, पाँच हज़ार में से चार हज़ार नौ सौ अट्ठावन हम घटाएँगे तो कितना आएगा? बयालीस। तो पी का मान कितना होगा? बयालीस। ऑप्शन ए हमारा सही है। राहुल ने चार सौ तेईस रुपये का सामान खरीदा, कौन सा विकल्प चार सौ तेईस का समूह मुख्य मूल्य दिखाता है? तो देखिए बच्चों, दो सौ, दो सौ, चार सौ, चार सौ बीस, चार सौ बाईस और चार सौ तेईस। तो ऑप्शन डी हमारा सही है। अगला है बच्चों, मिलान करें, तालिका ए को तालिका दो से मिलाना है। तो देखिए बच्चों, इसमें से हमारा सही ऑप्शन हमें चुनना है, ठीक है। तो देखिए बच्चों, चार को नौ से छत्तीस आएगा, तो बहत्तर को तीन से करेंगे तो भी हमारा छत्तीस आएगा। आठ को आठ से करेंगे तो चौंसठ आएगा। ठीक इसी तरह दो सौ छप्पन का चार से भाग देंगे तो हमारा छत्तीस आएगा। इसी तरह पाँच को चार से गुणा करेंगे बीस आएगा, ठीक है। और बीस, दो सौ का अगर दस से भाग देंगे तो हमारा बीस आएगा। नौ को दो से गुणा करेंगे अट्ठारह आएगा, चौवन को तीन से भाग देंगे तो अट्ठारह आएगा। ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही है। अगला है कौन सा विकल्प एक सीधी रेखा का प्रतिनिधित्व करता है? तो बच्चों इसमें से हमारा सही ऑप्शन होगा सी। सी हमारा बिल्कुल सही है। अगला है रचना के पास छः सौ रुपये है, निम्नलिखित में से वह कौन सी दुकान से वस्तुएँ खरीद पाएगी? तो बच्चों छः सौ रुपये है तो वो दो सौ पैंतीस और तीन सौ पैंतालीस, ठीक है बच्चों। तो वो किस दुकान से खरीद पाएगी? बच्चों पाँच सौ अस्सी यानी कि दुकान दो से खरीद पाएगी। जॉर्ज के पास बीस बीस टमाटर का एक बैग है, मरियम पाँच टमाटर ले जाती है। जॉर्ज के पास बचे हुए टमाटर के भिन्न को दशमलव में निरूपित करें। तो बच्चों देखिए बीस में से पाँच गए तो बचे कितने? पंद्रह। पंद्रह को हमें क्या करना है? दशमलव में निरूपित करना है, ठीक है। तो सौ में से जैसे अगर पच्चीस चले गए, ठीक है, तो बचे कितने? पिचहत्तर। तो इसे हम किस तरह से लिखेंगे? जीरो पॉइंट पिचहत्तर। रिचा के पास कुछ स्टिकर है, उसने दिखाए गए पैटर्न में स्टिकर की व्यवस्था की। कौन सा विकल्प स्टिकर की उचित व्यवस्था का प्रतिनिधित्व करता है? तो देखिए बच्चों, एक दो तीन चार पाँच छः, एक में छः है, ये कितने हैं? तीन, तो छः गुणा तीन, ऑप्शन सी हमारा सही है। अगला है निम्नलिखित कथन को पढ़े और प्रश्न तेरह व चौदह का उत्तर दे। एक क्लास में छात्रों के पसंदीदा रंग पर सर्वे करा गया। सर्वेक्षण के निष्कर्ष नीचे दिए गए बार ग्राफ में दिखाए गए हैं। तो देखिए बच्चों, लाल पंद्रह बच्चों को पसंद है, नीला दस, हरा बीस, काला पाँच और नारंगी दस। ठीक है बच्चों, तो हमसे पूछा है सबसे अधिक छात्रों द्वारा पसंद किया गया रंग कौन सा है? हरा। समान संख्या में छात्रों द्वारा पसंद किया गया रंग कौन सा है? तो बच्चों ये है नीला और नारंगी। तो यहाँ लिखेंगे ऑप्शन सी। पैटर्न को पूरा करें। अब देखिए बच्चों, ये बिंदु यहाँ है, फिर ये यहाँ आया, फिर ये यहाँ, अब ये यहाँ, अब ये यहाँ आएगा। ठीक है, तो ऑप्शन सी हमारा यहाँ सही है। अगला है कार्यपत्रक दस। अहमद को गणित की परीक्षा में सौ अंकों में से अठहत्तर अंक मिले। उसके द्वारा प्राप्त अंकों को दशमलव में निरूपित करें। तो बच्चों अठहत्तर को हम इसमें दशमलव में निरूपित करेंगे तो कितना होगा? जीरो पॉइंट अठहत्तर। कौन सी घड़ी एक अधिक कोण दिखाती है? तो बच्चों कौन सी घड़ी है जो अधिक कोण दिखाती है? तो बच्चों ये है, इस तरह से ये इधर अधिक कोण हमें दिखा रही है, तो ऑप्शन सी हमारा सही है। जीरो पॉइंट पच्चीस समान है एक बाय चौथाई के। किसी भी जैसे ये है, इसका एक बाय चौथाई भाग कितना होगा? पच्चीस। ठीक है, तो ऑप्शन बी हमारा सही है। अगला है बच्चों एक सौ वन सेवेंटी नाइन डिग्री कोण से कोण का उदाहरण है। तो बच्चों ये है अधिक कोण का उदाहरण। खाली स्थान भरे नौ, बहत्तर और चौवन। ठीक है, अड़तालीस और छः, इधर क्या आएगा बच्चों? आठ। कैसे आएगा बच्चों? जब हम छः को आठ से गुणा करेंगे तो आएगा अड़तालीस। तो ऑप्शन सी हमारा सही है। अगला है ए, बी और सी के स्थान पर उपयुक्त सही संख्या चुनें। तो देखिए बच्चों, ए पे आएगा, यहाँ देखो कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे क्या आएगा? आठ, आठ में सॉरी यहाँ आएगा चार, चार में सात जोड़ेंगे ग्यारह, हासिल एक, चार और चार आठ, आठ है यहाँ पे एक जोड़ेंगे तो आएगा नौ, यहाँ दो है यहाँ जोड़ेंगे तीन। ठीक है, तो ए के स्थान पे तीन, बी के स्थान पे एक और सी के स्थान पे चार आएगा। तो ऑप्शन ए हमारा सही है। राजीव के पास उन्नीस स्माइली गेंदें हैं, रण, रणविजय के पास राजीव से आठ गुना ज़्यादा स्माइली गेंद है। राजीव और रणविजय के पास कुल मिलाकर कितनी स्माइली गेंदें हैं? तो देखिए बच्चों, राजीव के पास उन्नीस गेंदें हैं, रणविजय के पास राजीव से आठ गुना ज़्यादा, ठीक है, आठ गुना ज़्यादा है। तो कितना हो जाएगा बच्चों, कुल मिलाकर दोनों के पास कितनी गेंदें होंगी?
तो देखिए बच्चों, इनके पास कुल मिलाकर कितनी हो जाएँगी? एक सौ इकहत्तर गेंदें। खाली स्थान भरे। चौबीस हज़ार दो सौ तीस में क्या जोड़ेंगे? दो, उसमें क्या जोड़ेंगे कि ये दोनों बराबर हो जाएँ। तो बच्चों, यहाँ हम चार हज़ार चार सौ बावन जोड़ेंगे और यहाँ हम चौबीस हज़ार दो सौ तीस जोड़ेंगे तो ये दोनों हमारे बराबर हो जाएँगे। ऑप्शन सी हमारा सही है। निम्नलिखित आकृतियों में से कौन सी आकृति दर्पण समरूपता दिखाती है? तो बच्चों, ये आकृति बी हमारी बिल्कुल आकृति दर्पण समरूपता दिखाती है। गाजर की कीमत बारह रुपये प्रति किलोग्राम और फूलगोभी की कीमत अट्ठारह रुपये प्रति ग्राम है। ढाई किलो गाजर और दो किलो फूलगोभी की कीमत कितनी होगी? तो बच्चों, ढाई किलो गाजर तो दो किलो का चौबीस हो गया, आधा किलो का बारह रुपये, सॉरी छः रुपये हो गया। ठीक है तो ये हो गए हमारे तीस रुपये और फूल गोभी है बच्चों हमारे अट्ठारह रुपये किलो तो दो किलो कितने की हो जाएगी? छत्तीस रुपये की। कुल कितने रुपये हो जाएँगे हमारे? कुल हो जाएँगे बच्चों हमारे छियासठ रुपये। ठीक है तो ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही है। अगला है बच्चों प्रश्न, उनतीस दिसंबर को मेरा जन्मदिन है, एक सप्ताह के बाद मेरी बहन का जन्मदिन आ गया। मेरी बहन का जन्मदिन कब आता है? तो बच्चों उनतीस दिसंबर को मेरा बर्थडे है तो एक सप्ताह बाद मेरी बहन का बर्थडे है, यानी कि पाँच जनवरी को। ठीक है, दी गई आकृति में अधिक कोणों की संख्या बताएँ। तो बच्चों देखिए, दी गई आकृति में अधिक कोणों की संख्या कितनी होगी? एक और दो। तो ऑप्शन बी हमारा सही है। अस्सी मिनट और चालीस मिनट का कुल योग क्या होगा? तो बच्चों अस्सी मिनट और चालीस मिनट यानी कि एक सौ बीस मिनट। एक सौ बीस मिनट यानी कि हमारे एक घंटे में साठ मिनट होती है और दो घंटे में एक सौ बीस मिनट होगी। तो यहाँ दो घंटे हमारा सही उत्तर होगा। पैटर्न को पूरा करें। अब देखिए बच्चों, ये ऐसे जा रहा है, ये ऐसे, फिर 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 ये इस तरह से। अब ये इस तरह से जाएगा, ये इस तरह से जाएगा, ये इस तरह से और ये इस तरह से। तो ऑप्शन सी हमारा सही है। अगला है, नीचे दिए गए चित्रलेख को पढ़े और प्रश्नों के उत्तर दें। एक क्लास में छात्रों के पसंदीदा रंग पर सर्वे कराया गया। सर्वेक्षण के निष्कर्ष नीचे दिए गए चित्रलेख में दिखाए गए हैं। तो देखिए बच्चों, लाल रंग पंद्रह बच्चों ने पसंद किया, नीला किया दस बच्चों ने, हरा किया बीस बच्चों ने पसंद, काला किया पाँच बच्चों ने और नारंगी किया दस बच्चों ने पसंद। कक्षा में छात्रों की कुल संख्या का पता लगाएँ। तो देखिए बच्चों, पंद्रह, दस, बीस, पाँच और दस तो कुल कितने हो जाएँगे? दो, तीन, चार, पाँच, छः। कुल बच्चे हो गए बच्चों साठ, ठीक है? ऑप्शन ए हमारा सही है। तो बच्चों इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना होगा। उम्मीद करती हूँ बच्चों सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएँ कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और बच्चों जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।